ओडिशा के राजपाल, रगवर्दास जी, मुख्य मंत्री, मेरे मेत्र स्रिमान नविन पत्नायक जी, केंद्रिय मंत्री मंदल के मेरे सहयोगी, धर्मेंदर प्रदान, अश्वीनी वैश्णाव, विश्वेश्वर्त तुडू, समस्वत के मेरे साथी, नितेश गंगादेव जी, आएम संबलपूर के निर्देशक, प्रफूसर महादेव जैस्वाल, अन्य महानुभाव, देवी और सज्जनों, आज ओडिसा की विकास यात्रा के लिए बहुत ही एहम दीन है, मैं ओडिसा के लोगों को करीब सत्तर हजार करोड रुप्ये के इन विकास प्रोजेस के लिए बहुत-बहुत बदाई देता हूँ, इसमें सिक्षा, रेल, रोड, बिजली, पैट्रोलियम से जुड़ी अनेक परियोजनाएं शाविल हैं, इन परियोजनाओं का लाब ओडिसा के गरीब, मद्दूर, कर्मचारी, दुकांदार, व्यापारी, किसान एन समाज के सब वर्गों को इसका लाब होगा, ये परियोजनाएं, उडिसा में सुविदाओं के साथ साथ, यहां के नवजवानों के लिए, रोजगार के हजारों नए आउसर भी लाने वाली है, साथियों, आज देश ने अपने एक महान सपूत, पुर्व उपप्रधान मंत्री, लाल कृष्णा अडवानी जी को, भारत रत्न देने का भी निर्ड़ा लिया है, भारत के उपप्रधान मंत्री, ग्रह मंत्री, एवं सूचना प्रसारण मंत्री के रूप में, और दसकों तक, एक निष्ठावान जागरूप सांसत के रूप में, आदर्णिय अडवानी जी ने, देश की जो सेवा की है, वो अप्रतीम है, अडवानी जी का ये सम्मान, इस बात का प्रतीक है, कि राष्ट की सेवा में, अपना जीवन खपाने वालों को, राष्ट कभी भुलाता नहीं है, मेरा सवभाग्य रहा, कि लाल कृष्ण अडवानी जी का स्ने, उनका मारदर्शन, मुझे निरंतर मिलता रहा है, मैं आदर्णी अडवानी जी के दिर्गायों होनों की कामना करता हूँ, और उन्हें, ओडिशा की महान धर्ती से, समस्त देशवासियों की तरप से, बहुत-बहुत बधाई देता हूँ, साथियों, हमने ओडिशा को सिख्षा का, कौशल विकास का, एक महत्वप्रुन केंद्र बनाने के लिए, निरंतर प्रयास किये हैं, बीते दसक में, ओडिशा को जो आधुनिक संसान मिले हैं, सिख्षा संसान मिले हैं, वो यहां के, युवाओं का भाग्य बदल रहे हैं, आईसर ब्रह्मपूर हो, या बोमनेश्वर का, इंस्टिटूट अब केमिकल टेकनोलोजी, ऐसे अनेक संस्तान, यहां स्थाफिट किये गए हैं, अब, आया एम संबलपूर भी, मैनेजमेंट के, आधुनिक संस्तान के रूप में, ओडिशा की भूमिका को और ससक्त कर रहा है, मुझे आध है, तीन साल पहले, कोरोना काल में ही मुझे, आया एम के, इस केमपस के सिलान्यास का आउसर मिला था, अनेक रुकावोटों के बावजूद, अब यह शांदार केमपस बन कर तयार है, और आप लोगों का जो उत्सा में देख रहा हूँ ने, उसे मुझे लगता है कि केमपस आपको कितना प्यारा लग रहा है, मैं इसके निर्मार्ट से जुड़े, सभी साथ्यों की प्रसौंसा करता हूँ, साथियों, विक्सीद भारत के लक्ष को हम तभी प्राप्त कर सकते हैं, जब भारत का हर राज्य विक्सित बनें, इसलिए बीते वर्षों में हमने ओडिसा को हर सेक्टर में अधिक से अधिक सपोर्ट किया है, केंद्र सरकार के प्रयासों से ओडिसा आज पैट्रोलियम और पैट्रो केमिकल के खेत्र में भी नई उचाई प्राप्त कर रहा है, पिछले दस सालों में ओडिसा में पैट्रोलियम और पैट्रो केमिकल छेत्र में सवा लाग करोड रुप्य से अधिक का निवेश किया गया है, बीते दस वर्षों में पहले की तुलना में रेलवे के विकास के लिए ओडिसा को बारा गुना जादा बजेट दिया गया है, बीते दस वर्षों में प्रदान मंत्री ग्रामिर्ट सडक योजना के तहट ओडिसा के गावों में करीब पच्चास हजार किलोमेटर सडके बनी है, राज्य में चार हजार किलोमेटर से अधीक नए नेशनल हाइवे का निर्माण भी हुआ है, आज भी यहाँ नेशनल हाइवे उससे जुड़ी तीन बड़ी परियोजनाओं का लोकारपन किया गया है, इन प्रोजेक्ट से जार्खन और ओडिसा के बीच इंटर स्टेट कनेक्टिविटी बढ़ेगी और यात्रा की दूरी भी कम होगी, इक्षेत्र, खनन, बिजली और इस्पाद उद्योग की संभावनाओं के लिए जाना जाता है, इस नई कनेक्टिविटी से, इस पूरे छेत्र में नए उद्योगों के लिए संभावनाओं बनेगी, रोजगार के हजारों नए आउसर बनेंगे, आज संभलपूर ताल चे रेल खन का दोहरी करम, जार तरभा से सोनपूर सेक्शन तक नई रेल लाइन का भी शुभारम हो रहा है, पूरी सोनपूर एक्सप्रेस से सुबनपूर जिला यानि हमारा सोनपूर जिला आज रेल कनेक्टिविटी से जुड़ रहा है, इससे स्रद्धालों के लिए भगवान जगणात का दर्शन करना और आसान हो जाएगा, ओडिसा के हर परिवार को परियाप और सस्ती भीजिली मिले, इसके लिए हम निरंतर प्रयात रहत है, आज जिन सूपर क्रिटिकल और अल्ट्रा सूपर क्रिटिकल थर्मत प्रांस का उद्धार नहीं आ हुगा है, उनका लक्ष भी यही है, भाई और बैनों, बिते दस वर्सों में केंद्र सरकार ने जो नीतिया बनाई है, उनका उडिसा को बहुत अधिक फाइदा हुआ है, हमने खनन के ख्षेत्र में जो नए रिफॉर्म किये हैं, ओरिसा उसका बहुत बड़ा लाबारती रहा, खनन निति में बढ़लाव के बाद, ओरिसा की आए में दस गुना की वृद्धी हुई है, पहले खनीज उत्पादन का लाब उनक ख्षेत्रों और राज्यों को उतना ही मिल पाता था, जहां से खनन होता है, हमने इस निति को भी बदला, केंद्र की भाजबा सरकार ने दिस्ट्रीक मिनरल फाउंडेशन का गटन किया, इसे खनीज से हुई आय का एक हिस्सा, उसी ख्षेत्र में विकास के लिए लगाना सुनिश्चित हुआ, इससे भी ओडिस्या को अब तक करीब करीब पच्चीस हजार करोड रुपे से अधिक मिल चुके हैं, ये पैसा जिस ख्षेत्र में खनन हो रहा है, वहां के लोगों के कल्यान के काम आ रहा है। मैं ओडिसा की जनता को आस्वस्त करता हूँ, कि केंद्र सरकार इसी समर्पित भाव से ओडिसा के विकास के लिए काम करती रहेगी। साथियों, मुझे यहां से एक बहुत बड़े कारकम में जाना है। खुले मादान में जाना है। तो वाम विजाज भी कुछ और होता है। तो मैं यहां लंबा समय आपका नहीं लेता हूँ। लेकिन वहां मैं जड़ा अधिक समय लेकर के काफी बाते करूंगा। 15 मिरिट के बाद उस कारकम में पहुंचूंगा। एक बार फिर आप सभी को विकास कारियों के लिए मैं बहुत बहुत बदाई देता हूँ। और मेरे युवास सात्यों को विशेश बदाई। बहुत बहुत धन्यवाद।